Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ आंवले के मुरब्बे की रेसिपी, जो कि इस ठंड के मौसम में बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है और स्टोर कर कर महीनों खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 250 ग्राम आंवला लिया है फ्रेंड, और देखिए उसे अच्छे से वॉश करके अपने एक फोक की मदद से अच्छी तरह से हर तरफ इस तरह का छेद कर लेंगे। ऐसे करने से अच्छी तरह से हमारे आंवले के अंदर जो है वो शुगर सिरप ऐड होगी। तो अब इसमें ऐड कर लेते हैं हम चूना, जो वो पान की दुकान पे आसानी से मिल जाएंगे फ्रेंड। इसे लेकर बस चुटकी भर हमें इसे अपने पानी के साथ मिलाकर इसे अच्छी तरह से सोक होने देना है ओवरनाइट। तो देखिए फ्रेंड, तकरीबन 10 से 12 घंटे मैंने इसे चूने पानी में सोक कर लिया है और देखिए अच्छी तरह से सारा कस्सापन जो है आंवले का वो निकल चुका है। तो इसे देखिए मैंने 3 से 4 बार अच्छी तरह से वॉश कर लिया है ताकि चूना सारा अच्छी तरह से निकल जाए। देखिए अच्छी तरह से क्लीन है। तो नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई में सबसे पहले यहाँ पे 1/4 कप जितना पानी ले लिया है और यहाँ पे ऐड कर दूँगी 1 कप के जितना चीनी। तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने 250 ग्राम आंवला लिया है तो 250 ग्राम शुगर भी लिया है, यानी जितना आपका आंवला होगा उतनी सेम क्वांटिटी में हम यहाँ पे शुगर लेंगे और ऐड कर कर इसे लो फ्लेम पर अच्छी तरह से पकने देंगे। तो देखिए तकरीबन 10 मिनट के बाद हमारे आंवले का कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। आप देखिए ये अभी से साइज़ में डबल होने शुरू हुए हैं। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा पानी। हमें ऐसा इसलिए करना है फ्रेंड ताकि हमारे शुगर सिरप ज़्यादा थिक ना हो। तो बीच-बीच में इसमें पानी ऐड करते हुए हमें इसे अच्छी तरह से लगभग 1.5 से 2 घंटे तक पकाना है लो फ्लेम पर, तभी जो है हमारा शुगर सिरप अच्छी तरह से अंदर तक जाएगा। और देखिए फ्रेंड, तकरीबन मैंने इसे 1 घंटा से 40 मिनट के आसपास पकाया है और देखिए हमारा शुगर सिरप का कलर कितना अच्छा आ चुका है और आंवले का भी कलर चेंज हो चुका है, शुगर सिरप भी अच्छी तरह अंदर जा चुकी है। तो फाइनली मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ 2 कुटी हुई फ्रेश इलायची, 1/4 टीस्पून के जितना सौंठ का पाउडर और काला नमक भी 1/4 टीस्पून। इससे जो है हमारे आंवले का टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा और मुरब्बा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप इसे ओवरनाइट और इसी तरह छोड़ दें और नेक्स्ट डे खाएं तो इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि हमारी चाशनी जो है वो मुरब्बे के अंदर तक, आंवले के अंदर तक चली जाएगी, बहुत ही अच्छे से आपस में मिल जाएंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से सर्व कर लिया है और आप इसे स्टोर कर कर महीनों खा सकते हैं फ्रेंड। और जैसे जैसे ये पुराने होंगे इनका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ता जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।